नमस्कार मैं हूँ शालू बत्रा और आप देख रहे हैं पलपल करनाल के डाचर गुर्दवारे में हुई सिख समुदाय की आज एहम बैठक हर्याना के साथ दूसरे प्रदेशों के सिख समुदाय के लोग रहे मौजूद अब हर्याना में भाजपा को काफी परेशानी का सामना करना पड़ सकता है क्योंकि हर्याना के सिखोन या प्रदेश की मौजूदा भाजपा सरकार के कारेकरता से लेकर मुख्यमंत्री तक पूर्ण रूप से बायकट करने का फैसला ले लिया है हर्याणा में अब भाजपा के किसी लीडर को गुर्धवारे साहिब के कार्यक्रभ में नहीं बुलाया जाएगा और साथ ही ना हो उन्हें कोई सम्मान दिया जाएगा पून रूप से उनका हर्याणा के सिख विरोध करेंगे क्योंकि हर्याणा के सिख समुदाय के लोग हर्याणा के मुख्या मंत्री से नाराज है समय देने के बाद भी वे गुर्दवारे नहीं पहुंचे और फिर गुर्दवारे नहीं जाने की वज़े बताई गुर्दवारे में लगी भिंडरा वाली की फोटो जिस पर सारा विवाद है जिसको लेकर आज डाचर के गुर्दवारे साहिब में एक एहम बैठक हुई जिसमें हजारों की इतादाद में 6 हमुदाय के लोग पहुंचे जिसमें आज जहां फैसला लिया गया देखिए पलपल की खास रिपोर्ट सारियां संगता मलां के मता है के आज संपूरन तौरते खटर अते भीजे पीदा बाई काट की तर जबाए मैं किसे दा खंडन नहीं करदा पर दास अपनी पावना दसल लगया संपूरन बाई काट दा मतलब मैं नानक सार सींग डादी स्टेज ते अपने बलनों तो अटा सेव काम है मैं कदे नानक सार सींग डादी स्टेज ते बीजे पीदे बंदे नों सिरो पावन नहीं दे आंगा आज तो मैं कलगी तर्पितानों साक्षी मन के कहना है कि दास बीजे पी अदे खटरनों कदे अपने बनों सद्दा नहीं देवेगा आज जो गुद्र साब डाक्चरी के संगताने पारी काट पेच जो फैसला लिया गया बहुत बदिया एक सारे शिख्फा उते लाकूना चाहीदानी तो सारे कला कला जिड़ा सेखे उन्ता प्यासला बनना चाहीदा की फैसला लाएगा बाबबाजी बीजे पीजा मकंबल बाई काट किस्ता गया है कोई सेख उना नो अपने प्रोग्राम तो नहीं सब्देगा सन्वान तो नहीं करेगा अकर माफी मंगन्दी काल लां दे खट्र देजी फैर य गएट चेट रांजज़ा गार बिजेदा अकाल साब माफी मंगे पहला फेर इच्छान ले गएट आणके मंगे बाबबली पंजाब दे वेच अपना काली दालना लेना दा जड़ा गट बंदा ने जहें वीजे बीज जैना थी नहीं पूंध है नहीं आट जाओ एक्टा आए आए।